वहां से जो तस्वीरें लेटेस्ट वो सामने आ गई हैं एक बार फिर से वहां बवाल शुरू हो गया है पहले वो खबर अपने दर्शों को बताते हैं आपके पास मनोश का विरुक करने की कोशिश करेंगे जो शंबू बॉर्डर पर ही अबारे साथ मौजूद हैं लेकिन ब और खोशिश यही है कि किसानों को भी किसी तरीके का नुकसान ना हो इसलिए एक बहुत बड़ी चुनाती प्रशासन के लिए बनी हुई है कि कैसे किसानों को बिना उन्हें हानी पहुंचाए नुकसान पहुंचाए आगे बढ़ने से रोका जाए इसलिए आसो गैस के गोल बिलकोल अभी कुछ दिर पहले तीर आसु गैस के गोल एक पर फिर से दा गए हैं क्योंकि लगातार किसान बढ़ रहे थे चेतावनी दी जा रही थी कि किसान पीछे ना हटें और उसके बाद आसु गैस के गोले चलाए गए हैं हम कोशिश करें आपको तस्वीर दिखाने की मैं काऊंगा विजे नितिन को की वो दिखाएं कि क्या हालात इस वक्त यहां पर बने हुए हैं अभी क्योंकि टेर गैस चलाए गई हैं तो कुछ किसान पीछे की तरफ आए हैं लेकिन अभी भी देखिए किसान जो है शंबू बा पर फिर से हंगावार शुरू हो चुका है बवाल की तस्वीर लगा था टाइम स्वीर नव भरत आप तक महुचाता रहेगा क्योंकि हमारी टीम शंबू बार्टर पर इस वक्त मौजूद है जो बताएंगी आपको की फिलाल वाँ पर क्या स्थिती है कल यहीं जहां पर किस वो जरूर करके ही रहेंगे और यहां से आगे बढ़ते वे वो सिंगू बॉर्डर की तरफ जाएंगे लेकिन कोशिश यही पुलिस प्रशासन की कि उन्हें यहां से ही आगे बढ़ने से रोका जाए तो यह बड़ी खबर आज भी सुबह देखी जिस तरह से मनौज हमारे स तस्वीरों के जरीये कैसे आसू गैस के गोले फिर से वहां पर दागे गए हैं और शंबू बॉर्डर एक बार फिर से पी सेंटर बना हुआ है पूरे किसान अंदोलन का कल से ही पूरी रात किसानों का जबाबरा वहां लगा रहा